दोस्तों wipro लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक ने साबित कर दिया है कि ये वाकई में बहुत मजबूत है इस लेवल पे। जहां पे आप देखेंगे तो वो गिरावट का दौर जारी है। निफ्टी आईटी में भी आज हमने गिरावट देखी, उसके बावजूद भी wipro में पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है और पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन से यहाँ पे पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है। भले ही तेजी बड़ी ना हो, लेकिन पॉजिटिव क्लोजिंग बहुत बड़ा इशारा कर जाती है। यहाँ पे wipro की बात करें तो स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा करेक्शन हो चुका है और आने वाले समय में और गिरावट की अब संभावना नहीं है। वैसे भी देखें तो आईटी सेक्टर में आने वाले समय में बहुत ही अच्छी तेजी आ सकती है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो चुका है और wipro ने अपना रिजल्ट भी दिखाया। इस बार जरूर थोड़ा सा wipro के रिजल्ट में हमें कुछ कमी दिखाई दी, लेकिन ओवरऑल ये जो कमी है ये ऑलरेडी पहले ही इस खबर को तो डिस्काउंट कर दिया गया क्योंकि गिरावट तो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ऐसे में wipro में अब गिरावट की संभावना नहीं है। यहाँ पे wipro की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। wipro लगातार अपने बिजनेस को तेजी से बढ़ा रहे हैं और जब से उन्होंने कैपको का एक्विजिशन किया उसके बाद में इनके बिजनेस में और चार चांद लगे। तो यहाँ पे बड़ी अपडेट है, उसको डिस्कस करेंगे। साथ में क्या इस समय wipro में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि wipro एक ऐसा स्टॉक है जो लगातार बोनस देता है। लोगों को इसने बोनस के माध्यम से ही मालामाल कर दिया है। पिछले कई सालों से लगातार बोनस मिल रहा है, साथ में अच्छा डिविडेंड कंपनी देती है। तो इतना शानदार बोनस और डिविडेंड, साथ में कंपनी का बिजनेस बहुत तेजी से बढ़ रहा है। आईटी की बात छोड़ो तो एफएमसीजी सेक्टर में कंपनी लगातार नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है और ऐसे में क्या wipro में हमें दाव लगाना चाहिए। और वैसे भी देखें तो बाजार में इस समय गिरावट की संभावना थोड़ी सी तो कम बनी हुई है क्योंकि बाहर से इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो चुका है। इंटरनेशनल मार्केट में कोई भरोसा नहीं कर रहा है, सिर्फ इंडिया के बाजार में ही सारा निवेश आ रहा है। ऐसे में आने वाले समय तेजी जरूर बन सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज बीएसई सेंसेक्स में हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, यानी 60,906 के स्तर पे 215 पॉइंट की गिरावट, यानी 0.35% बीएसई सेंसेक्स गिरा। निफ्टी 50 की अगर बात करें तो यहाँ पे 18,082 के स्तर पे क्लोजिंग रही। अच्छी बात यह रही कि 18,000 का स्तर अभी भी इसने पकड़ा हुआ है, लेकिन 0.34% की गिरावट देखने को मिली। निफ्टी आईटी की अगर हम बात करें तो 29,138 के स्तर पे क्लोजिंग है, जहाँ पे 132 पॉइंट की गिरावट यानी 0.45%, लगभग आधा प्रतिशत की गिरावट आईटी सेक्टर में थी। उसके बावजूद भी wipro में हमने शानदार तेजी देखी है। wipro की आज बात करें तो 392 पर शुरुआत हुई, 390 का लो भी बना, लेकिन हाई दिन का है 394 का, यानी शानदार माहौल देखने को मिला। अंत में क्लोजिंग 393 पर रही, जहां पे हम देख सकते हो 0.33% की शानदार तेजी देखने को मिली। तो एक तरफ तो आईटी सेक्टर में गिरावट है, उसके बावजूद भी ये पॉजिटिव क्लोजिंग बहुत बड़ा इशारा कर रही है। इसका मतलब ये है कि wipro में खरीदारी शुरू हो चुकी है और ये स्टॉक इस लेवल पे काफ़ी शानदार लग रहा है, लोग इसमें खरीदारी अब कर रहे हैं। आप देख सकते हो पिछले एक साल में स्टॉक में हमने लगभग 40% की बड़ी गिरावट देख ली है, तो काफ़ी बड़ा करेक्शन हो चुका है और ये बड़े डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहा है।
सिर्फ सिक्स मंथ की बात करें तो स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन आप ये देख सकते हो पिछले पाँच दिन के हिसाब से निचले लेवल से हमें लगभग टू परसेंट की अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। यानी स्टॉक फिर से पॉजिटिव माहौल में आ चुका है। इसके बीच में आप देखें तो इंटरनेशनल मार्केट खुल चुके हैं और वहां से सिग्नल थोड़े से निगेटिव दिखाई दे रहे हैं। डाउ जोन्स की बात करें तो फिलहाल thirty two thousand five hundred thirty seven के स्तर पर जहाँ पे पॉइंट थ्री फाइव परसेंट की गिरावट है। S and P five hundred index की बात करें तो three thousand eight hundred thirty seven के स्तर पे पॉइंट फोर एट परसेंट की गिरावट है, यानी लगभग आधा परसेंट की गिरावट है। नैस्डैक कंपोजिट की अगर बात करें तो ten thousand eight hundred thirty nine के स्तर पे पॉइंट फोर सेवन परसेंट की गिरावट है। तो लब आप देख सकते हो कि सभी बाजारों में लगभग आधा परसेंट की गिरावट है और अगर यही दौर कायम रहा तो हो सकता है कल हमारी शुरुआत भी गिरावट के साथ में हो। इसके बीच में बाजार के लिए अच्छी खबर है कि आज भी एफआई ने खरीदारी की है और पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन से एफआई खरीदार बन चुके बाजार में। हाँ, डीआई ने आज भी प्रॉफिट बुकिंग किया। आज देख सकते हैं डीआई ने five thousand six hundred thirty four rupees की नई इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने सेवन थाउजेंड ट्वेल्व रुपीज़ की उन्होंने बिकवाली कर दी, इसलिए उनकी आज बिकवाली है वो one thousand three hundred seventy eight rupees की है। बात एफआई की करें तो आज उन्होंने seven thousand six hundred twenty three rupees का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने उन्होंने six thousand one hundred eighty seven rupees की बिकवाली की। इस तरह से उनकी जो खरीदारी निकल के आ रही है वो one thousand four hundred thirty six crore rupees की है। तो ये एक तरह से देखें तो पॉजिटिव सिग्नल है। कल भी एफआई ने लगभग two thousand six hundred nine rupees की खरीदारी की थी एक तारीख को, और दो तारीख की आज की उनकी करीब चौदह सौ करोड़ के आसपास की खरीदारी है। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। wipro ने एक बड़ा अनाउंसमेंट किया है। wipro कैपको के माध्यम से न्यू फाइनेंशियल सर्विस एडवाइजरी शुरू करने जा रहे हैं इंडिया के अंदर। ये एक नई सर्विस लॉन्च करने जा रहे हैं, यानी आप देख सकते हो यह इनके कस्टमर को end to end transformation service provide करेंगे और एक तरह से देखें तो एक नई कंसल्टिंग सर्विस प्रोवाइड करने जा रहे हैं। और जब से कैपको का अधिग्रहण किया है wipro ने, उसके बाद में इनके बिजनेस में काफ़ी तेज़ी बढ़ी है। इस मौके पे देखें तो जो इनके सीईओ है अनीस चेंज, जो एशिया पैसिफिक, मिडिल ईस्ट और अफ्रीका के सीईओ है, उनकी तरफ से बयान दिया गया है कि इस बार जो हमने ये जो सर्विस लॉन्च किया है कैपको के माध्यम से, ये हमारे क्लाइंट को end to end transformation service में एक नई सेवाएं प्रदान करने वाली है और उनके एक बिजनेस में और एक नया आयाम जुड़ने वाला है। उनका कहना है कि इंडिया का जो कंसल्टिंग मार्केट है वो करीब 8.6 बिलियन डॉलर का है और फाइनेंशियल सर्विस अकाउंट की बात करें तो करीब 2.95 बिलियन डॉलर का है और इसमें हम एक बड़ा योगदान निभाने जा रहे हैं। इसमें एक नई और ऊर्जा के साथ हम बिजनेस में एंट्री करने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हो कैपको के साथ में जो इनका कारोबार बढ़ रहा है उसके हिसाब से wipro के बिजनेस में और तेजी आने वाली है, क्योंकि ज़माना अब पूरी तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आ चुका है। लोगों को अब डिजिटल सेवाएं चाहिए और नए ज़माने की नई सेवाएं। ऐसे में wipro और कैपको मिलके उन कस्टमर्स के लिए नई सेवाएँ और सेफ और सिक्योर सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं। wipro की तरफ से देखें तो वो इस बार company digital banking, insurance, data, cloud transformation, इसके अलावा ऑटोमेशन, साइबर सिक्योरिटी, सारी की सारी सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं। एंड टू एंड सर्विस मिलेगी, हर तरह की लेटेस्ट सर्विस मिलने वाली है। तो ये एक तरह से देखें तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। wipro की बात करें तो wipro के करीब Two lakh fifty thousand employees है पूरे इंडिया के अंदर और वर्ल्ड के अंदर, और सिक्सटी सिक्स कंट्रीज़ में इनका कारोबार है। तो आप देख सकते हो कि आने वाले समय wipro में बहुत बड़ी तेजी आ सकती है। इसके पहले अगर रिजल्ट जब आया तो आप देखें तो करीब 46 जो अलग अलग एनालिस्ट है उसमें से 20 ही थे जो लगातार सेल के टारगेट दे रहे थे। उसमें से आप देख सकते हो कि 13 थे जो फेवर में थे कि wipro की प्राइस बढ़ेगी, लेकिन 20 ऐसे एनालिस्ट थे जो wipro के सेल के टारगेट दे रहे थे। लेकिन अब आप देख सकते हो सीनेरियो पूरा चेंज हो चुका है। पिछले दो तीन दिन से जब यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिल रही है IT sector में, उसके बावजूद भी wipro इस समय पॉजिटिव क्लोजिंग दे रहा है। इसका मतलब यह है कि wipro में आने वाले समय में तेजी बन सकती है। और ये बात मैंने आपको लगातार बोली है क्योंकि wipro सिर्फ प्राइस के मामले में नहीं, बाकी बोनस के मामले में सबसे हटके है और लगातार अच्छा बोनस और अच्छा डिविडेंड देती है। तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आपको अगर इन्वेस्टमेंट wipro में इस समय करते हो तो आपको बहुत सारा बेनिफिट देखने को मिल सकता है और जल्दी ही बोनस की संभावना भी बन सकती है। हो सकता है कंपनी 2022 में नहीं तो 23 में तो कंपलसरी आपको बोनस देती हुई दिखाई दे सकती है। ऐसे में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश तो आपको करना ही चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है, 87% बाई की कॉल है, 13% सेल की कॉल है। तो 100 में से 87% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। अब पिवट लेवल को भी एक बार चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट और होती है तो 388 का फर्स्ट सपोर्ट है। ये सपोर्ट अगर टूटा तो स्टॉक 384 तक जाएगा और यहाँ पर भी स्टॉक अगर नहीं रुका तो फिर तीसरा सपोर्ट आपको 381 का दिखाई देगा, यानी गिरावट हुई तब ये 381 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन जैसे ही पॉजिटिव माहौल बनना शुरू होगा तो आप देख सकते हो 394 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है। सबसे बड़ी बात है कि इंट्राडे में इसने 394 को आज टच भी किया। सेकंड जो रेजिस्टेंस है वो 397 का है, इसको पार कर लिया तो स्टॉक 401 में चला जाएगा और जैसे ही ये 400 को क्रॉस करेगा तो यहाँ पे फिर से तेजी की संभावना बननी शुरू हो जाएगी। तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके इस समय आपको wipro में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। wipro आने वाले समय डेफिनेटली आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.